Hello and welcome to Ensure Civil Services 90 days plan के अंतर्गत आपको Geography के लेक्चर दिए जा चुके हैं, कई लेक्चर आपको दिए जा चुके हैं। Geography का अगला लेक्चर आज होगा। आज के लेक्चर में हम लोग एशिया महाद्वीप में कुछ बची हुई कंट्री जो Middle East में है उनकी लोकेशन के बारे में देखा जाएगा और महत्वपूर्ण चीज़ें वहां से देखा जाएगा। पिछला लेक्चर एशिया महाद्वीप का जो शायद 54 मिनट का आपको दिया गया था, उस लेक्चर में 51 मिनट तक आपका आवाज़ बहुत सही तरीके से आई है। 51 मिनट के बाद वहाँ उसमें आवाज़ में थोड़ा साउंड में प्रॉब्लम हो गई, रिकॉर्डिंग हो, तो हुई थी बट साउंड नहीं आ रहा उसमें। तो उस लेक्चर को थोड़ा कवर किया जाएगा और अगर समय मिलेगा तो आपको यहाँ पर यूरोप महाद्वीप को भी कंप्लीट करा दिया जाएगा। आपको अब तक नॉर्थ अमेरिका, साउथ अमेरिका, अफ्रीका महाद्वीप ये सब कंप्लीट किया जा चुका है और एशिया महाद्वीप भी लगभग 90% तक कवर हो चुका है। तो चलिए आज का लेक्चर शुरू करते हैं। लेक्चर शुरू करने से पहले हम क्षेत्रफल के आधार पर महाद्वीपों को देख लेते हैं। हम हर एक लेक्चर में क्षेत्रफल के आधार पर महाद्वीपों को बताते हैं। आपको एकदम रट्टा हो जाना चाहिए, एकदम मुंहजबानी क्या आते हैं, एकदम जबान पे होना चाहिए आपके। तो सबसे बड़ा महाद्वीप है एशिया, उसके बाद यहाँ से चले आइए अफ्रीका, फिर आप इससे जाइए उत्तरी अमेरिका, फिर यहाँ से इधर आ जाइए दक्षिणी अमेरिका, ओके, फिर आप यहाँ से इधर आ जाइए तो अंटार्कटिका, फिर आपका आ जाता है छठवें नंबर पे यूरोप, सातवें नंबर पे आपका ऑस्ट्रेलिया महाद्वीप, ओके। ये आपका ग्रीनलैंड भी आपका इसी महाद्वीप के अंतर्गत आता है, ठीक। आगे अगर कंट्री की बात करते हैं तो नंबर एक पर कौन सा कंट्री है क्षेत्रफल की दृष्टि से, तो नंबर एक पर है रसिया। फिर आप यहाँ से चले आइए इधर, इससे वेस्ट आ जाइए कनाडा, कनाडा के बाद आप चले जाइए इधर, फिर इधर आ जाइए वापस, तो फिर यहाँ चाइना, चाइना तीसरे नंबर पे है क्षेत्रफल की दृष्टि से, चौथे नंबर पे आपका USA, United States of America, पांचवें नंबर पे अब आप यूएसए आ गए हैं तो यहाँ से ब्राजील आ जाइए, ब्राजील से एक शिफ्ट करिए, यहाँ चले आइए ऑस्ट्रेलिया, छठवें नंबर पे ऑस्ट्रेलिया, सातवें नंबर पे आपका अपना इंडिया, ओके, क्षेत्रफल की दृष्टि से। और जनसंख्या की दृष्टि से बात करें तो चाइना में सबसे ज़्यादा जनसंख्या है, उसके बाद इंडिया की जनसंख्या है। हमने आपसे पॉपुलेशन डेंसिटी पूछी थी, जिसको कई लोगों ने कमेंट किया था कि भारत की पॉपुलेशन डेंसिटी 2011 की जनगणना के अनुसार तीन सौ बयासी पर्सन पर स्क्वायर किलोमीटर है, ओके, ठीक है। आज के महा इस लेक्चर में, पिछले लेक्चर में हम लोग जो लोग कुछ देखे थे, जैसे एशिया महाद्वीप जो है आपको यहाँ पे दिखेगा कि यहाँ इंडियन ओशियन, इधर आपको दिखेगा यहाँ पे पैसिफिक ओशियन, प्रशांत महासागर, ऊपर आपको आर्कटिक ओशियन दिखेगा, ये रसिया कंट्री भी इसमें है। यहाँ पे आपको दिखेगा बेरिंग जल संधि के द्वारा उत्तरी अमेरिका से अलग होता है। आप इस इधर आते हैं तो आपको दिखता है कि यहाँ पर यूराल माउंटेन्स हैं, यूराल माउंटेन से भी ये अलग होता है। कैस्पियन सागर है और भूमध्य सागर है और ब्लैक सी भी है, ठीक है। यहाँ पे आपको रेड सी दिख रहा है, रेड सी यानी लाल सागर, लाल सागर से भी ये अलग होता है, ठीक है। यहाँ स्वेज नहर, ठीक। तो ये पूरा एशिया महाद्वीप इस प्रकार से हमने पिछले लेक्चर में आपको बहुत अच्छे तरीके से समझाया था। आगे देखते हैं और क्या हम लोग देखे थे। ये सब कुछ मैरियाना ट्रेंच के बारे में देखे थे। फिर हम लोग कुछ माउंटेन रेंजेस हैं जैसे हिमालय, हम इंडिया में बताए थे कि काराकोरम, लद्दाख, जास्कर, ग्रेट हिमालय, पीर पंजाल, शिवालिक। काराकोरम, लद्दाख, जास्कर, ग्रेट हिमालय, पीर पंजाल, शिवालिक, ठीक है। आगे हाँ इधर हम लोग देखते हैं पाकिस्तान के बारे में देख लिए थे, नेपाल के बारे में, भूटान के बारे में देख लिए थे, बांग्लादेश हो चुका था। और हमने आपसे क्वेश्चन भी पूछा था कि पश्चिम बंगाल एक ऐसा भारत का राज्य है जो आपको बहुत कंफ्यूज करता है कि कितने देशों के साथ सीमा साझा होती है पश्चिम बंगाल की। हमने बताया था कि इधर बांग्लादेश है आपका, इधर नेपाल है, इधर आपका भूटान है। बांग्लादेश इधर, इधर नेपाल, इधर भूटान। यूपी ट्रिपल एस सी पेट के एग्जाम में क्वेश्चन पूछा गया था कि नेपाल के साथ भारत के कितने राज्य सीमा साझा करते हैं, तो उसका आंसर था पांच राज्य, एक दो तीन चार पांच, ठीक है। तो पश्चिम बंगाल भूटान के साथ भी सीमा साझा करता है और आपका इधर नेपाल के साथ भी है, इधर बांग्लादेश के साथ भी, ठीक है। और इधर भूटान, भूटान से बात करते हैं तो भूटान के साथ सीमा साझा करने वाले भारत के राज्य हैं सिक्किम, इधर पश्चिम बंगाल, इधर आसाम और अरुणाचल प्रदेश। इस प्रकार के क्वेश्चन जब पेट के एग्जाम में, यूपी के एग्जाम पूछे जा रहे हैं तो UPPCS में भी अवश्य ही पूछ लिए जाएंगे, या कोई और भी एग्जाम हो तो इस प्रकार के क्वेश्चन की प्रोबेबिलिटी बहुत ज्यादा होती है, पूछने की संभावनाएं बहुत ज्यादा होती हैं, ठीक है। तो आप एक्टिव रहिए एकदम। आगे श्रीलंका के बारे में हम लोग बताए थे, यहाँ पे थोड़ा मिस्टेक हो गई थी श्रीलंका के, हाँ साउथ एशिया हो चुका। साउथ एशिया में हमने आपको बताया था कि ये बोर्नियो जो द्वीप है यहाँ पर तीन देशों का शासन है। बोर्नियो द्वीप पर तीन देशों का शासन है। यहाँ पे आपको दिख रहा है मलेशिया, यहाँ पर ब्रुनेई है और इधर बोर्नियो है ही। इसमें ये इंडोनेशिया का पार्ट है, Indonesia, Malaysia, Brunei, Indonesia, Malaysia, Brunei. Brunei का एक और ब्रुनेई कैपिटल है बंदर सेरी बेगावान, बंदर सेरी बेगावान, ओके। आगे हम लोग म्यांमार के बारे में देख चुके थे। इरावती नदी को म्यांमार की लाइफलाइन कहा जाता है। आगे मलेशिया के बारे में देख ही चुके थे कि मलेशिया देखिए, कुछ मलेशिया का एक पार्ट यहाँ पर है और दूसरा पार्ट यहाँ पर है मलेशिया का, कुछ इस प्रकार से, ओके। और यहीं आपको दक्षिण में सिंगापुर दिखता है।
इंडोनेशिया हो चुका था, कुछ इस प्रकार से इंडोनेशिया आपको दिखाए गए थे और ये ज्वालामुखी भी दिखाई गई थी। आ, हाँ ये भी हुआ था। हम सीधे जापान पे चलते हैं। जापान, जापान में मुख्य रूप से चार जो द्वीप हैं, एक ट्रिक के द्वारा नॉर्थ टू साउथ अगर हम देखते हैं, नॉर्थ टू साउथ तो हा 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 यस के, हा हा यस के, हा हा हस के, Hokkaido Honshu Shikoku Kyushu, Hokkaido Honshu Shikoku Kyushu. क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे बड़ा है होन्सु, और होन्सु पर ही कैपिटल है टोक्यो, होन्सु पर ही कैपिटल है, राजधानी है टोक्यो। ओके, यहाँ पे हिरोशिमा है, हिरोशिमा पर 6 अगस्त 1945 को यूरेनियम 235 बम गिराया गया था होकाइडो होन्सु शिकोकू पर। और यहाँ पर क्यूशु पर नागासाकी है, जहां पर प्लूटोनियम दो सौ उनतालीस बम गिराया गया था अमेरिका के द्वारा 9 अगस्त को। ओके, जापान जो है, जापान अलग होता है यहाँ पे लॉ पेरास जल संधि के द्वारा सखालिन आइलैंड जो है रसिया का, उससे अलग होता है। यहाँ पे सुंगारू जल संधि के द्वारा अलग होता है, किससे? होकाइडो होन्सु अलग होता है। इधर सी ऑफ जापान है और यहाँ पे कोरिया जल संधि के द्वारा साउथ कोरिया से अलग होता है जापान। इधर आपको ईस्ट चाइना सी दिखेगा, ठीक है। तो कुछ इस प्रकार से यहाँ पे हम जलधाराओं की बात किए थे कि जापान में सबसे ज्यादा ओयासी और क्यूरेसियो जब मिलती हैं, यहाँ पे आपको बताए थे कि ओके ओके नॉर्थ में ओके, जो भी उत्तर साइड से जो भी भूमध्य रेखा की तरफ जलधाराएं आएंगी वो मुख्य रूप से ठंडी जलधाराएं होंगी, और जो दक्षिण साइड से जाएंगी, जो भूमध्य रेखा से होके जाएंगी, वो गर्म जलधाराएं होती हैं। तो ओयासियो और क्यूरेसियो जब दोनों मिलती हैं तो यहाँ पर बहुत ज़्यादा प्रोडक्टिव क्षेत्र होता है, जहाँ पर बहुत ज़्यादा फिशेस पाई जाती हैं, बहुत ज़्यादा मछलियाँ पाई जाती हैं। फ्यूजियामा डॉर्मेंट, डॉर्मेंट वोल्केनो मतलब कि सुसुप्त वोल्केनो है जापान में, फ्यूजियामा सुसुप्त वोल्केनो। कांटो बेसिन जो है, कांटो क्षेत्र जो है कि जापान का, जहां पर बहुत सारे इंडस्ट्रीज वगैरह डेवलप्ड हुए हैं। हमने होकाइडो होन्सु शिकोकू क्योसु बता दिया। जापान को Nippon land of rising sun भी कहा जाता है, उगते सूरज का देश कहा जाता है, ठीक है। और ओयासियो क्यूरेसियो आपको बता दिए, लॉ प्रेस स्ट्रेट के द्वारा सखालिन आइलैंड से अलग होता है ये जापान। तो ये कुछ महत्वपूर्ण चीजें जापान से रिलेटेड। और हमने पिछले लेक्चर में आपको बताया था कि जापान जो वर्ल्ड गिविंग इंडेक्स में, वर्ल्ड गिविंग इंडेक्स में जापान की रैंक 114 आई है, 114वां देश ही है, आखिरी देश है जापान दान करने में, और भारत की रैंक 14 आई है। लेकिन पासपोर्ट रैंकिंग की हम बात करते हैं तो जापान नंबर 1 पर है। यूपी ट्रिपल एस सी पेट के एग्जाम में क्वेश्चन आया हुआ था। ओके, जापान को कहा जाता है कि कंट्री ऑफ अर्थक्वेक्स। यहाँ पर प्रतिवर्ष 500 से 1000 भूकंप आते हैं, प्रतिवर्ष 500 से 1000 भूकंप जापान में आते हैं, इसलिए इसको कहा जाता है कंट्री ऑफ अर्थक्वेक्स, भूकंपों का देश, भूकंपों का देश। यहाँ पे ओकिनाशीमा एक सेक्रेड प्लेस है, बहुत यहाँ पर सेक्रेड प्लेस है, मतलब कि बहुत महत्वपूर्ण क्षेत्र है जहाँ पर लोगों की बहुत आस्था है, वहाँ पर लोग जाते हैं। तो इसको नेट पे सर्च करिएगा, इसके बारे में आपको पता चलेगा, ठीक है। ओसाका जापान का एक ऐसा क्षेत्र है, जापान का ओसाका किस प्रकार की इंडस्ट्री के लिए फेमस है इसको आपको कमेंट करना है, और नगोया किस प्रकार की इंडस्ट्री के लिए फेमस है उसको आपको कमेंट करना है। यावाता को बोला जाता है पिट्सबर्ग ऑफ जापान, ओसाका को मैनचेस्टर ऑफ जापान बोला जाता है, नगोया को डेट्राइट ऑफ जापान कहा जाता है, ठीक है। जापान जो है सबसे बड़ा शिप बिल्डिंग नेशन है वर्ल्ड का, ठीक है। हाँ, तो कुछ इतनी चीजें जापान से रिलेटेड महत्वपूर्ण है। क्वेश्चन समीक्षा अधिकारी 2018 को जो पेपर हुआ तो उसमें पूछा गया था नॉर्थ टू साउथ सेट करने के लिए होकाइडो, होन्सु, शिकोकू, कियोसु। एशिया पारफो का मेंस के एग्जाम में भी शायद ये क्वेश्चन पूछा गया था यूपी के कि नॉर्थ टू साउथ सेट करने के लिए, ठीक है। एक क्वेश्चन किसी में पूछा गया था कि टोक्यो जो कैपिटल है कौन से द्वीप, कौन से द्वीप पे है, तो होन्सु पर है, जो सबसे बड़ा द्वीप है, दूसरे नंबर का है नॉर्थ टू साउथ में। साउथ वेस्ट एशिया कंट्री में हम सबसे पहले देखते हैं सऊदी अरेबिया के बारे में। साउथ वेस्ट एशियन कंट्रीज यहाँ पर आपको दिख रही हैं। सबसे पहले हम देखते हैं सऊदी अरेबिया, सऊदी अरब के बारे में। ये क्षेत्रफल में साउथ वेस्ट एशियन कंट्री में अरेबियन पेनिनसुला में, अरेबियन प्रायद्वीप में क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे बड़ा देश है, जो 80% एरिया अकेले कवर करता है। इसकी राजधानी रियाद है। यहाँ पर दो डिजर्ट पाए जाते हैं, दो डिजर्ट यानी रेगिस्तान, मरुस्थल, रेगिस-, मरुस्थल पाए जाते हैं। एक का नाम है अल नाफेद और दूसरा है रबल खाली। अल नाफेद और रबल खाली मरुस्थल कहाँ पाए जाते हैं? सऊदी अरब में। पीसीएस प्री 2017 के पेपर में डिजर्ट से मरुस्थल से रिलेटेड क्वेश्चन सुमेलित करने के लिए आए थे, आने वाले समय में आ सकते हैं, ठीक है। जेद्दा सबसे बड़ा एयरपोर्ट है, जेद्दा आपको यहाँ पर दिखेगा। रेड सी लाल सागर में आपको जेद्दा दिखेगा, जेद्दा पोर्ट दिखेगा, एयरपोर्ट दिखेगा, जहां से लोग मक्का और मदीना की यात्रा करने जाते हैं, पूरे विश्व से लोग आते हैं, मुख्य रूप से जेद्दा एयरपोर्ट पर आते हैं, वहां से फिर लोग जाते हैं, ठीक है। इसकी कैपिटल राजधानी है रियाद। तो सऊदी अरेबिया एक ऐसा देश है जो पूरे अरेबियन पेनिनसुला का 80% पूरा इसका क्षेत्रफल है, और सऊदी अरेबिया में दो डिजर्ट पाए जाते हैं, मरुस्थल हैं, अल नाफेद और रबल खाली। जेद्दा सबसे बड़ा पोर्ट है सऊदी अरेबिया का, और सऊदी अरेबिया रेड सी में भी इसका देखिए तट रेड सी से, लाल सागर से लगा हुआ है, ठीक है। यहाँ पर आपको दिख रहा होगा जेद्दा कहाँ, जेद्दा एयरपोर्ट यहाँ पर है, ठीक है।
आगे चलते हैं। और सऊदी अरेबिया आपको यहाँ पर्शियन गल्फ में भी, पर्शियन गल्फ में भी दिखेगा। देखिए पर्शियन गल्फ के पास है। आगे हम लोग देखेंगे इसको बहुत अच्छे तरीके से। यूएई के बारे में देख लेते हैं। यूएई संयुक्त अरब अमीरात, यूएई संयुक्त अरब अमीरात, संयुक्त अरब अमीरात जो गल्फ एशियन कंट्री है, ये देखिए ये पर्शियन गल्फ में कंट्री है ये, इसमें सात इमिरेट्स हैं, सात इमिरेट्स, इमिरेट, सेवन इमिरेट्स हैं। कौन कौन से? Abu Dhabi, Dubai, Sharjah, Fujairah, Ajman, Umm al Quwain और रस अल खैमा। ये सेवन इमिरेट्स हैं, इनको मिलके संयुक्त यूनाइटेड, तब जाके यूएई है। आप दुबई सुनते होंगे, बहुत फेमस है दुबई। दुबई कोई कंट्री नहीं है, यूएई में ही है, संयुक्त अरब अमीरात में है। ये देखिए आपको यहाँ दिख रहा है। और Abu Dhabi is the capital, Sharjah is famous. Sharjah आप क्रिकेट देखे होंगे तो उसमें बहुत फेमस था शारजा स्टेडियम, तो ये यूएई है। ये देखिए पर्शियन गल्फ में, ये पर्शियन गल्फ में इसका तट लगता है। अभी आगे पर्शियन गल्फ की कंट्रीज के बारे में देखा जाएगा। अगला है यमन। यमन की राजधानी क्या है? साना। यमन की राजधानी साना। यहाँ आपको सऊदी अरेबिया दिखा था अभी, और वहीं रेड सी के पास आपको यमन दिखेगा, ये देखिए। और बाब अल मंडेब जलसंधि यमन और जिबूती के बीच में है। यहाँ पर बाब अल मंडेब जलसंधि, जल संधि यमन, इसकी राजधानी है साना। और जो अरेबियन पेनिनसुला, अरेबियन प्रायद्वीप का एक ऐसा देश है जहां पर सबसे ज्यादा रेनफॉल, सबसे ज्यादा बारिश होती है, बरसात होती है, कहाँ? यमन में। ओके, पोर्ट ऑफ काल कहा जाता है, अदन पोर्ट है, उसको बोला जाता है पोर्ट ऑफ काल। ठीक, तो इतनी कुछ चीजें इंपॉर्टेंट हैं यमन से। ये मुख्य रूप से बाब अल मंडेब जलसंधि यमन और जिबूती के बीच में है। ये रेड सी का पार्ट है। रेड सी में हम ट्रिक के द्वारा बताए थे कि आइस्ड, आइस्ड, तो आइस्ड में E Y E double S D, iced में यमन भी है। तो रेड सी, लाल सागर के पास कौन कौन से देश हैं? तो यमन भी उसमें एक देश है। ई से इरिट्रिया, वाई से यमन, ई से इजिप्ट, एस से सऊदी अरेबिया, एस से सूडान, डी से जिबूती। ठीक है, आगे देखें, आगे ओमान के बारे में देखते हैं। अभी हम यहाँ सऊदी अरेबिया देखे, उधर यही देखे, इधर यमन देख लिए, अब हम ओमान के पास आ गए। ओमान, ओमान मस्कत इसकी राजधानी है। यहाँ पे मस्कत, मस्कत दिख रहा है आपको, मस्कत। और स्ट्रेट ऑफ हार्मुज, हार्मुज जलसंधि, एक बाब अल मंडेब देखें आप यमन और जिबूती के बीच में, और यहाँ पर आप देखेंगे हार्मुज जलसंधि किसके किसके बीच में है? ओमान और ईरान के बीच में। हार्मुज जलसंधि ओमान और ईरान के बीच में है। ओके, तो ये ओमान से रिलेटेड। आगे ईरान के देश के बारे में देखते हैं। ईरान आपको यहाँ दिख रहा होगा, ये भी ईरान में भी दो ऐसे दस्ते लूट मरुस्थल हैं, दस्ते लूट दस्ते काविर। जैसे हमने रबल खाली बताया कहाँ सऊदी अरेबिया में, वैसे यहाँ पर दस्ते लूट दस्ते काविर। यहाँ का चाह बहार पोर्ट, ग्वादर पोर्ट पाकिस्तान का पोर्ट है जो बहुत न्यूज में रहता है, और चाबहार पोर्ट जो है, चाबहार पोर्ट ईरान का, जिसको डेवलप इंडिया कर रहा है यहाँ पर, ठीक है, इंडिया भी इन्वेस्ट कर रहा है यहाँ। और ये ईरान एक ऐसा देश है जो गल्फ कंट्री, ये देखिए पर्शियन गल्फ है ना, यहाँ पे आपके लिए एक क्वेश्चन है, Gulf Cooperation Council, Gulf Cooperation Council की स्थापना कब हुई थी और इसमें कौन कौन सी कंट्री हैं, इसमें कौन कौन सी कंट्री हैं जीसीसी में, गल्फ कोऑपरेशन काउंसिल में कौन कौन से कंट्री हैं, कौन कौन से देश हैं। यूपीएससी आईएएस 2018 के प्री में एक क्वेश्चन आया हुआ है कि गल्फ कोऑपरेशन काउंसिल में कौन कौन सी कंट्री हैं, निम्नलिखित में से कौन सी कंट्री नहीं है जो जीसीसी में गल्फ कोऑपरेशन काउंसिल में नहीं है, ये क्वेश्चन था। ओके, और ईरान एक ऐसा देश है जो कैस्पियन सी से, कैस्पियन सागर से भी इसका देखिए यहाँ पे टच होता है। तो कैस्पियन सी में कौन कौन सी कंट्री हैं, एक फार्मूला आकृत, आकृत Azerbaijan, Kazakhstan, Russia, Iran, Turkmenistan. Azerbaijan, Kazakhstan, Russia, Iran, Turkmenistan, ठीक है। तो चाबहार पोर्ट हो गया, चाबहार पोर्ट आपको यहाँ दिख रहा है, गल्फ कंट्री है, ये देखिए इसका बॉर्डर इधर भी, यहाँ पे आपको कैस्पियन सी में भी दिख रहा है, ठीक है। दस्ते लूट और दस्ते काविर यहाँ के दो मरुस्थल हैं, ओके। और ठीक है, तो ईरान को कहा जाता है कंट्री ऑफ आर्यंस, आर्यों का देश, आर्यों का देश भी कहा जाता है किसको, ईरान को। आगे है इराक, ईरान हो गया, अब इराक को देखते हैं। इराक में मुख्य रूप से टिग्रिस और यूफ्रेटस, टिग्रिस और यूफ्रेटस नदियां, जहां पर मेसोपोटामिया सभ्यता विकसित हुई थी। नदियों के किनारे ही सभ्यताएं विकसित होती हैं, जहां पर पानी की उपलब्धता होती है वहीं पर सभ्यताएं विकसित होती हैं। जैसे अगर हम सिंधु घाटी सभ्यता की बात करें तो सिंधु नदी, इंडस नदी और वहां पर झेलम, चिनाब, रावी, ब्यास, सतलज ये भी नदियां थीं। तो टिग्रिस और यूफ्रेटस नदियों के बीच में मेसोपोटामिया सभ्यता विकसित हुई थी। दजला और फरात वहां पे बोला जाता, दजला और फरात नदी भी बोला जाता है उनको। ओके, तो ये देखिए आपको इराक, इराक की राजधानी है बगदाद। इराक का बॉर्डर शेयर होता है इधर ईरान के साथ, इधर सऊदी अरेबिया है और इधर आपको जॉर्डन दिख रहा है वहाँ, और इधर टर्की दिख रहा है। यहाँ जैग्रोस माउंटेन रेंज है, Zagros mountain range, Zagros mountain range Iran में है, ठीक है, यहाँ देख लीजिए इराक में। ओके, और इराक भी पर्शियन गल्फ में टच होता है, ये देखिए छोटा सा बॉर्डर है, इसकी एंट्री यहाँ से होती है पर्शियन गल्फ में।
ओके, तो यहाँ भी इरा, इराक की एंट्री होती है। कैपिटल है इसकी राजधानी है बगदाद। कुवैत के बारे में देखते हैं। कुवैत भी एक छोटा सा कंट्री है। यहाँ पर इधर आपका इराक हो गया, इधर ईरान हो गया, इधर आपका सऊदी अरेबिया है, और ये कुवैत, ये पर्शियन गल्फ है पूरा, ये कुवैत भी है। कुवैत, कुवैत की राजधानी है कुवैत सिटी, ठीक है। और अगर पर्शियन गल्फ कंट्री की बात करते हैं तो यहाँ पे आपको ईरान दिख रहा है, ईरान, इधर इराक दिख रहा है, इधर कुवैत दिख रहा है, यहाँ सऊदी अरब है, यहाँ बहरीन है, यहाँ कतर है, यहाँ यूएई है जिसकी कैपिटल अबू धाबी है, और यहाँ पे आपको बाबल स्ट्रेट ऑफ हार्मुज, यहाँ पर ओमान, ओमान और ईरान के बीच में हार्मुज जल संधि आपको दिख रही है। तो ये पर्शियन गल्फ के कुछ कंट्रीज हैं। आपसे क्वेश्चन पूछा जा चुका है गल्फ कोऑपरेशन काउंसिल कब बना था और उसमें वर्तमान समय में कौन-कौन से देश हैं, इसको आप कमेंट जरूर करिएगा। ओके, आगे सीरिया, इराक हो गया, अब सीरिया के बारे में देखते हैं। सीरिया देखिए, यहाँ पे आप मैप में देखेंगे सीरिया, यहाँ पे आप भूमध्य सागर में इसका, भूमध्य सागर में ये ओपन होता है सीरिया, ठीक है। सीरिया की राजधानी क्या है? सीरिया की राजधानी क्या है? दमस्क, दमस्क इसकी राजधानी है। सीरिया में कुर्द जनजाति पाई जाती है। यहाँ की उमैयद मस्जिद जो है वो बहुत फेमस है, उमैयद मस्जिद बहुत फेमस है, बहुत फेमस टूरिस्ट डेस्टिनेशन है, फेमस टूरिस्ट डेस्टिनेशन है, ठीक है। सीरिया ओपन होता है भूमध्य सागर में, याद रहे। टर्की, टर्की के बारे में देखते हैं। टर्की आपको दिख रहा होगा, यहाँ ब्लैक सी है, इधर भूमध्य सागर है, इधर ये, ये देखिए टर्की जो है 97% तक टर्की जो है, टर्की तुर्की भी बोलते हैं, ये 97% तक एशिया महाद्वीप में आता है, बाकी ये 3% इसका चला जाता है किसमें? यूरोप महाद्वीप में, यूरोप महाद्वीप में। यहाँ पर अगर हम देखते हैं, ये देखिए यहाँ पर डार्डेनलीज, यहाँ बोस्पोरस जलसंधि है, यहाँ डार्डेनलीज। थोड़ा सा कंफ्यूजन है कि यहाँ बोस्पोरस है कि यहाँ डार्डेनलीज है, इसको आप लोग देख लीजिएगा, कमेंट जरूर करिएगा। यहाँ पे ब्लैक सी है, यहाँ मरमरा सी है, और यहाँ पर आपका एजियन सी आ जाता है। ब्लैक सी, मरमरा सी, फिर एजियन सी। यहाँ बोस्पोरस है, यहाँ डार्डेनलीज जलसंधियां हैं, दो जलसंधियां हैं। ओके, यहाँ ब्लैक सी, यहाँ पे ब्लैक सी, ब्लैक सी के पास कौन कौन सी कंट्री है? रबर, रबर जीटी, इसको आप यूरोप पढ़ेंगे तो यूरोप में देखा जाएगा, इसके लिए ट्रिक है रबर जीटी, ठीक है। यहाँ ब्लैक, ब्लैक सी, इधर आपको बोस्पोरस जलसंधि, इधर डार्डेनलीज, ये मरमरा सी, ये एजियन सी, ठीक है। ये है टर्की, टर्की से ही यूफ्रेटस नदी निकलती है। और great Van lake, great Van lake जिसकी सैलिनिटी लवणता सबसे ज्यादा है पूरे विश्व में, ग्रेट वान लेक कहाँ पे है? टर्की में ही है। 330 पीपीटी इसकी सैलिनिटी है, 330 पीपीटी। ओके, टिग्रिस और यूफ्रेटस नदियां यहीं से निकलती हैं, माउंट अरारात से, जो हमने बताया टिग्रिस और यूफ्रेटस नदियों में ही इराक में ये सब जाती हैं, तो यहाँ पर मेसोपोटामिया सभ्यता विकसित हुई थी। ओके, लेकवान बता देंगे। अंगोरा गोट बहुत प्रसिद्ध है, अंगोरा गोट, अंगोरा, अंगोरा, अंगोरा गोट बहुत प्रसिद्ध है, बहुत अच्छी बेस्ट क्वालिटी का वूल, वूल मतलब ऊन इससे मिलता है। टर्की की राजधानी क्या है? शायद राजधानी के बारे में नहीं बताए, इसको आप कमेंट करिएगा। टर्की की राजधानी क्या है, वैसे पता ही होगी। अब जॉर्डन देश की बात करते हैं। ये जॉर्डन दिख रहा है, यहाँ पे रेड सी में ओपन नहीं होता है, ये गलत मैप है, रेड सी में ओपन नहीं होता है। जॉर्डन, जॉर्डन के बारे में यूपीएससी क्वेश्चन पूछ चुका है कि निम्नलिखित में से ऐसा कौन सा कंट्री है जो भूमध्य सागर पे ओपन नहीं होता है, जहां पर किस उसका तट भूमध्य सागर में नहीं है। UPPCS भी पूछ सकता है, पूछने में क्या जाता है। तो यहाँ पे आप जॉर्डन देख रहे हैं, जॉर्डन इधर इराक से बॉर्डर शेयर हो रहा है, इधर सीरिया से शेयर हो रहा है, इधर आपका इजराइल है, ये इधर इजराइल है। ये है डेड सी, डेड सी कहाँ पे है? जॉर्डन और इजराइल के बॉर्डर पर है। यहाँ पे आपको दिखे गोलन हाइट्स जो इस समय इजराइल के अंडर में है, और यहाँ पे आपको ये सऊदी अरेबिया दिख रहा है, ठीक है। तो ये जॉर्डन कंट्री है। जॉर्डन की राजधानी क्या है? अम्मान। जॉर्डन की राजधानी है अम्मान। आपको याद रखना होगा कि कौन-कौन से कंट्री इसके बॉर्डर शेयर करते हैं। इधर आप लेबनान के बारे में, इधर इजराइल के बारे में, क्योंकि ये बहुत न्यूज में था, ठीक है। न्यूज में क्यों था आप सबको पता है। सबसे निचला भूतल जो है अर्थ का वो यही डेड सी है, डेड सी। हमने अफ्रीका महाद्वीप पढ़ाया था तो उसमें हमने बताया था असाल झील, असाल झील जो है अफ्रीका की सबसे निचला तल है, असाल झील, असाल लेक, सॉरी, ओके। आगे क्या है? लेबनान, लेबनान देश। अभी हमने जॉर्डन देखा, अब लेबनान देते, देखते हैं। इधर लेबनान, ये सीरिया, इधर भी सीरिया और यहाँ इजराइल। यहाँ पे बीच में गोलन हाइट्स आ जाता है जो इजराइल के अंडर में है। गोलन हाइट्स सीरिया का पार्ट है, इजराइल के अंडर में है। ये सीरिया, इधर चारों तीनों तरफ से इधर सीरिया, नीचे इजराइल से घिरा हुआ लेबनान पूरी तरीके से ओपन है, किसमें? भूमध्य सागर में, ठीक है। इसका तट है भूमध्य सागर में। इसकी राजधानी क्या है? Beirut, B E I R U T, Beirut. Beirut कहाँ पर है? ए, हाँ ये रहा, ठीक है। लेबनान की राजधानी है बेरूत। लोकेशन बहुत ज़रूरी है, देख लीजिएगा लोकेशन अच्छे से मैप में, अपने घर पे रूम में देख लीजिए। साइप्रस देश के बारे में देखते हैं। ये साइप्रस है, साइप्रस, साइप्रस की राजधानी है निकोसिया। साइप्रस की राजधानी है निकोसिया। लोअर पीसीएस 2015 या 16 में क्वेश्चन पूछा गया था सुमेलित करने के लिए, जिसमें कई ऑप्शंस थे, जिसमें एक साइप्रस भी था। अभी कुछ दिन पहले यूपी ट्रिपल सी पेट के एग्जाम में चार ऑप्शन दिए गए थे, पूछा गया था कि कोस्टारिका की राजधानी क्या है। अगर आपको एक पता होगा तो आप आसानी से कर ले जाएंगे, इसलिए राजधानियों पे थोड़ा फोकस किए रहिएगा, फोकस रखा करिए। साइप्रस की राजधानी है निकोसिया। ओके, ये साइप्रस है, भूमध्य सागर में है। तो हमने यहाँ पर बहुत चीज़ें देखा एशिया महाद्वीप से रिलेटेड। एशिया महाद्वीप से रिलेटेड, एशिया महाद्वीप क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे बड़ा महाद्वीप है। पूरे पृथ्वी की, पूरे अर्थ की 30 परसेंट यहाँ पर धरती है और पूरे अर्थ की 60 परसेंट जनसंख्या रहती है। ठीक है, अगर हम भारत की बात करते हैं तो भारत का क्षेत्रफल जो है पूरे विश्व के क्षेत्रफल का 2.43 परसेंट है, लेकिन जनसंख्या कितनी रहती है? लगभग 18 प्रतिशत जनसंख्या रहती है। ओके, तो एशिया महाद्वीप से रिलेटेड जो महत्वपूर्ण चीजें थी, आपको जो पहला लेक्चर मिल चुका है, आप 90 DAYS PLAN के अंतर्गत DAY 37 में आपको एशिया का पहला लेक्चर आपको मिल जाएगा। और बाकी एशिया उसमें साउंड की वजह से बंद हो गया था, इसलिए हमने ये दूसरा लेक्चर है जिसमें पूरा एशिया को बहुत अच्छे तरीके से कवर कर दिया गया। आप ठीक है, अगला लेक्चर हो सकता है यूरोप महाद्वीप से रिलेटेड हो, आपको दिया जा चुका है अफ्रीका, अफ्रीका महाद्वीप पूरी तरीके से Recorded वीडियो आपको मिल जाएंगे। बहुत बहुत धन्यवाद।